हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, staff selection commission ने stenographer grade C and D 2020 भर्ती के Document verification का status चेक करने और admit card या call letter download करने का लिंक जारी करना स्टार्ट कर दिया है और इसके पहले ही Document verification का डेट भी अनाउंस कर दिया है। आपका Document verification 29 सितंबर 2022 से लेकर 1 अक्टूबर 2022 के बीच में होने वाला है। इस अपडेट का डिटेल वीडियो मैंने आपको पहले ही प्रोवाइड कर दिया है। पिछले वीडियो में मैंने आपको ये भी बता दिया है कि आप ईस्टर्न रीजन के लिए अपना status किस तरह से चेक करोगे और अपना admit card या call letter किस तरह से download करोगे। तो आप इस वीडियो पर बने रहें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि बाकी के रीजन्स के लिए आप अपना status किस तरह से चेक करोगे और अपना admit card या call letter किस तरह से download करोगे। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहे हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले Central region के कैंडिडेट्स को बताते हैं कि आप अपना call letter किस तरह से download करोगे। तो SSC stenographer grade C and D 2020 भर्ती के Document verification का call letter download करने के लिए सबसे पहले आपको staff selection commission के Central region के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। आपके सुविधा के लिए इस वेबसाइट का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके उस दिए हुए लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट तक आसानी से पहुंच सकते हो। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको इसके नोटिफिकेशन सेक्शन में चले जाना है, जहां पर आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा download call letter for stenographer grade C and D examination 2020, conduct of document verification regarding to be held from 29 September 2022 to 1 October 2022। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे चले जाना है। नीचे जाने के बाद आपको प्रोसीड नाउ लिखा हुआ देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे फिर से आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे। इस नए पेज पर आने के बाद आपको एक वार्निंग लिखा हुआ देखने को मिलेगा, जिसमें आपको ये वार्न किया गया है कि आप अपना admit card एक से अधिक बार download ना करें। अगर आप अपने admit card का डुप्लीकेट admit card एक से अधिक बार download करोगे तो आपको admit card download करने से रोक दिया जाएगा और अगर आपको admit card download करने से ब्लॉक कर दिया जाएगा तो आप भविष्य में अपना admit card download नहीं कर पाओगे। इस वार्निंग के नीचे आपको call letter download करने का तीन ऑप्शन मिलेगा। इन तीनों में से किसी भी एक ऑप्शन को यूज करके आप अपना call letter download कर सकते हो। तो पहले ऑप्शन में सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद ह्यूमन वेरीफाई के लिए जो भी सम यहाँ पर देखने को मिलेगा इस सम को सॉल्व करके यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद सर्च पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करोगे आपके सामने आपके Document verification का status खुल जाएगा। इसके साथ ही call letter download करने का ऑप्शन मिलेगा, आप अपना call letter download कर सकते हो। call letter download करने का दूसरा ऑप्शन ऐसे कैंडिडेट्स के लिए है जिनको अपना रोल नंबर पता है। तो इस ऑप्शन में सबसे पहले आपको अपना रोल नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद ह्यूमन वेरीफाई के लिए जो भी सम यहाँ पर है इसे सॉल्व करके यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद सर्च पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करोगे आपके सामने आपके Document verification का status खुल जाएगा। इसके साथ ही call letter download करने का ऑप्शन मिलेगा, आप अपना call letter download कर सकते हो। call letter download करने का जो तीसरा ऑप्शन है वो ऐसे कैंडिडेट्स के लिए है जिनको अपना रोल नंबर पता नहीं है। तो इस ऑप्शन में सबसे पहले आपको अपने नाम का चार कैरेक्टर यहाँ पर एंटर करना होगा।
इसके बाद अपने फादर के नाम का चार कैरेक्टर यहाँ पर एंटर करना होगा। अपना और अपने फादर के नाम का चार चार कैरेक्टर एंटर करने के बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद ह्यूमन वेरीफाई के लिए जो भी सब मिलेगा इसे यहाँ पर सॉल्व करके एंटर करना होगा। इसके बाद सर्च पर क्लिक करना होगा। जैसे ही सर्च पर क्लिक करोगे आपके सामने आपके Document verification का status खुल जाएगा। इसके साथ ही call letter download करने का ऑप्शन मिलेगा, आप अपना call letter download कर सकते हो। अब चलिए north western region chandigarh के कैंडिडेट्स को बताते हैं कि आप अपना status किस तरह से चेक करोगे और अपना call letter किस तरह से download करोगे। तो SSC stenographer grade C and D 2020 भर्ती के Document verification का status चेक करने और admit card download करने के लिए आपको staff selection commission के north western region chandigarh के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। आपके सुविधा के लिए इस वेबसाइट का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके उस दिए हुए लिंक पर जैसे ही आप क्लिक करोगे इस वेबसाइट तक आसानी से पहुंच जाओगे। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको इसके नोटिफिकेशन सेक्शन में चले जाना है, जहां पर आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा status slash download call letter for stenographer grade C and D examination 2020 document verification regarding to be held on 29 सितंबर 2022। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज में आपको अभ्यर्थियों के लिए कुछ विशेष निर्देश लिखा हुआ देखने को मिलेगा, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में लिखा है। आपको ये सारे निर्देश अच्छे से पढ़ लेना है। इसके साथ ही ये सारे निर्देश आपको पालन भी करना है। तो ये सारे निर्देश आपको पढ़ते हुए नीचे चले जाना है। नीचे जाने के बाद आपको एक डिक्लेरेशन एग्री करने के लिए कहा जाएगा। डिक्लेरेशन को एग्री करने के लिए यहाँ पर दिख रहे स्क्वायर बॉक्स में आपको टिक करना है। इस स्क्वायर बॉक्स में टिक करने का मतलब यह है कि आपने सारा निर्देश पढ़ लिया है और इन सारे निर्देश को अच्छे से पालन भी करोगे। जैसे ही आप इस स्क्वायर बॉक्स में टिक करोगे नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करोगे फिर से आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज में जो भी इन्फॉर्मेशन मांगा जाए वो सारा इन्फॉर्मेशन एंटर करके आप अपने Document verification का status चेक कर सकते हो। इसके साथ ही अपना call letter भी download कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना रजिस्टर आईडी या रोल नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद अपने मदर के नाम का तीन कैरेक्टर यहाँ पर एंटर करना होगा। अपने मदर के नाम का तीन कैरेक्टर एंटर करने के बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद सर्च status पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सर्च status पर क्लिक करोगे आपके सामने आपके Document verification का status खुल जाएगा। इसके साथ ही आपको अपना call letter download करने का ऑप्शन मिलेगा, आप अपना call letter download कर सकते हो। यहाँ पर call letter download करने का एक और ऑप्शन मिलेगा और ये ऑप्शन ऐसे कैंडिडेट्स के लिए है जिनको अपना रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर पता नहीं है। तो यहाँ से अपना call letter download करने के लिए सबसे पहले आपको अपने नाम का तीन कैरेक्टर एंटर करना होगा। इसके बाद अपने मदर के नाम का तीन कैरेक्टर यहाँ पर एंटर करना होगा। अपना और अपने मदर के नाम का तीन तीन कैरेक्टर एंटर करने के बाद अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको सर्च status पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सर्च status पर क्लिक करोगे आपके सामने आपके Document verification का status खुल जाएगा। इसके साथ ही call letter download करने का ऑप्शन मिलेगा, आप अपना call letter download कर सकते हो। अब चलिए western region के कैंडिडेट्स को बताते हैं कि आप अपना status किस तरह से चेक करोगे और अपना call letter किस तरह से download करोगे।
तो western region mumbai के लिए SSC stenographer grade C and D 2020 भर्ती के Document verification का status चेक करने और admit card download करने के लिए सबसे पहले आपको staff selection commission के western region mumbai के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। आपके सुविधा के लिए इस वेबसाइट का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके उस दिए हुए लिंक पर क्लिक करके आसानी से इस वेबसाइट तक पहुंच सकते हो। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको इसके नोटिफिकेशन सेक्शन में चले जाना है, जहां पर आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा status स्लैश download फॉर। यहाँ पर फोर के पहले call letter होता, शायद मिस्टेक से इसे प्रिंट नहीं किया गया है। तो आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा status slash download call letter for stenographer grade C and D examination 2020 schedule for document verification regarding to be held on 29 सितंबर 2022। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद जो भी इंफॉर्मेशन आपसे मांगा जाए वो सारा इंफॉर्मेशन एंटर करके आप अपने Document verification का status चेक कर सकते हो। इसके साथ ही अपना call letter download कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो अपना रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर एंटर करने के बाद अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको सर्च नाउ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सर्च नाउ पर क्लिक करोगे आपके सामने आपके Document verification का status खुल जाएगा। इसके साथ ही आपको अपना call letter download करने का ऑप्शन मिलेगा, आप अपना call letter download कर सकते हो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी के रीजन्स के लिए जैसे ही status चेक करने और call letter download करने का लिंक जारी होगा आपको उसका वीडियो मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।